बिजली वोल्टेज समस्याओं को लेकर किसानों का प्रदर्शन, लुम्बा की ढाणी के बिजली घर का घेराव कर जताया विरोध। सायला उपखंड के लुम्बा की ढाणी स्थित बिजली घर के फीडरों पर कृषि कनेक्शनों पर कम वोल्टेज मिलने से किसानों के बेरों पर मोटर पंप जलने व बिजली सुचारू रूप से नहीं चलने की समस्याओं को लेकर ग्रामीणों ने विद्युत घर पर एकत्रित होकर विभाग के प्रति रोष जताते हुए प्रदर्शन किया। ग्रामीणों ने बताया कि गांव में पांच फीडरों पर कृषि बेरों की अधिकता होने पर व बिजली घर में कम क्षमता का पावर ट्रांसफार्मर लगा होने के चलते कृषि बेरों पर वोल्टेज कम मिल रहा है, जिसके चलते किसानों के मोटर पंप व बिजली के उपकरण जल रहे हैं, जिससे किसानों को रबी की फसल बुआई के समय काफी परेशानी हो रही है। किसानों के प्रदर्शन की सूचना मिलते ही डिस्कॉम के अधिशासी अभियंता लालचंद वर्मा व जीवाणा सहायक अभियंता हरिप्रसाद सिंह ने मौके पर पहुंचकर किसानों से समझाइश करते हुए कहा कि वैकल्पिक व्यवस्था के तौर पर कृषि बेरों की आपूर्ति रात के समय की जाएगी। वहीं इस समस्या का 10 दिन के भीतर स्थायी समाधान कर दिया जाएगा। आश्वासन के बाद किसानों ने प्रदर्शन 10 दिन का अल्टीमेटम देकर समाप्त किया। इस दौरान लस्साराम, हबताराम, मंगनाराम, नागाराम, सामलाराम, मगाराम, मादाराम, भारताराम, कस्तूराराम, हड़मताराम, हिमताराम, अंदाराम, जयपाराम, पूनम पटेल, अक्काराम, डायाराम, शवाराम, बबूताराम, भीम सिंह सहित अनेक ग्रामीण मौजूद रहे।
वोल्टेज री थी सब जना गांव रा भेड़ा हुआ। आज दस दिनों से लाइट चलती नहीं है। फिर धरनो राखियो, फिर एसई साहब को बुला, एक्शन साहब को बुलाया, ईएन साहब जीएन साहब को बुलाया, अने आश्वासन दीदो कि दस दिनों में बालोतरा रो ट्रांसफार्म सड़िया रे बाद रे में थोड़े अण समस्या रो समाधान करो वे। ठीक है, तो समस्या में आ मोने अन धरनो आज समाप्त कीधो है। अन ट्रांसफार्म जल्दी थी जल्दी सड़ियूं दस दिनों समाधान हुओ। नहीं तीन सौ घरे हम जालोर कलेक्टर कोड़ी जाए अन वो हड़ताल माते धरना माते बे।
दिन में वोल्टेज की समस्या आ रही थी, उसका मेन कारण था कि बालोतरा में टू ट्वेंटी के वजह पे एक नया ट्रांसफार्मर लग रहा है, उसकी वजह से लोड डाइवर्ट करके 220 के वी बाबत लेटा जालौर से सप्लाई ले रखी है, इसमें लाइन लंबी पड़ रही है। जैसे शीघ्र बालोतरा वाला ट्रांसफार्मर आठ दस दिन में चालू हो जाएगा, उसके बाद वोल्टेज समस्या का समाधान हो जाएगा।
बढ़िया सर, बढ़िया।